नमस्कार दर्शकों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और मज़े में होंगे। मित्रों, आज का जो हमारा वीडियो है वो आपके लिए आवश्यक और महत्वपूर्ण हो सकता है। हम लोग बात करने वाले हैं कि अगर छिपकली आपके गर्दन पर गिरता है तो इसका क्या अर्थ है, इस घटना के बाद आपके जीवन में क्या परिवर्तन होगा, क्या कोई फ़ायदा होगा, नुकसान होगा, या आपके जीवन में क्या होने वाला है। ये तो स्पष्ट है कि इस घटना का कोई ना कोई मतलब अवश्य होगा, परंतु मतलब होगा क्या, पॉइंट की बात ये है। तो उससे पहले आपको वीडियो को लाइक कर देना है, चैनल को सब्सक्राइब कर देना है और वीडियो के नीचे में आपको अपना नाम कमेंट कर देना है। उसके बाद वीडियो को बड़े ही ध्यान से सुनना है। तो आइए अब हम वीडियो की शुरुआत करते हैं। मित्रों, आमतौर पर होता क्या है कि छिपकली का जो गिरना होता है वो लोग बहुत ज़्यादा अशुभ यानी कि बुरा मानते हैं, परंतु आपको चिंता नहीं करना है। अगर छिपकली आपके गर्दन पर में गिरता है तो ये आपके लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद और भाग्यशाली होगा। इस घटना के बाद आपके जीवन में बहुत परिवर्तन होगा, बहुत बदलाव होगा और हर एक परिवर्तन, हर एक बदलाव आपके लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद और असरदार होने वाला है। हो सकता है आप में से कुछ लोग नौकरी करते होंगे, जॉब करते होंगे, तो इस घटना के बाद नौकरी के क्षेत्र में आपकी उन्नति होगी, समय का साथ मिलेगा, भाग्य का सपोर्ट मिलेगा और आपके पद में, आपके तनख्वाह में बहुत बढ़ोतरी होगी। समय भी आपका साथ देगा और आगे बढ़ने का मौका आपको बहुत ज़्यादा मिलेगा। हो सकता है आप में से कुछ लोग कारोबारी होंगे, कुछ लोग व्यवसायी होंगे, खुद का कोई कारोबार करते होंगे, तो कामकाज के क्षेत्र में आप बहुत तरक्की करेंगे, समय का साथ मिलेगा। और अगर आपका कामकाज मंदा था, कामकाज में अगर आपको लाभ नहीं मिल रहा था, फ़ायदा नहीं हो रहा था, तो आपको चिंता नहीं करना है, आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा और कामकाज के क्षेत्र में आप उन्नति बहुत ज़्यादा करने वाले हैं। मित्रों, इस घटना के बाद आपके मान सम्मान में, प्रतिष्ठा में, इज्जत में बहुत बढ़ोतरी होगा और आपके समाज के लोग, जान पहचान के लोग आपका सम्मान बहुत करेंगे और आपके प्रतिष्ठा में कहीं ना कहीं बहुत बढ़ोतरी होगा, जो कि मानसिक रूप से आपको बहुत मजबूत करेगा। दर्शकों, आप में से बहुत लोग होंगे जो प्रेम संबंध में होंगे या दाम्पत्य जीवन में होंगे, तो इस घटना के बाद आपका प्रेम संबंध या आपका दाम्पत्य जीवन बहुत ज़्यादा मधुर और रोमांचक होगा। इस घटना से पहले अगर आपके दाम्पत्य जीवन में या आपके प्रेम जीवन में कोई परेशानी थी, कोई समस्या थी, तो आपको चिंता बिल्कुल भी नहीं करना है। समय का साथ मिलेगा, भाग्य का साथ मिलेगा और आपका प्रेम संबंध या फिर आपका दाम्पत्य जीवन बहुत ज़्यादा मधुर और रोमांचक होगा। मित्रों, इस घटना से पहले अगर आपके परिवार में कोई समस्या थी, कोई परेशानी थी, तो आपको चिंता नहीं करना है। अब आपके घर का माहौल, परिवार का वातावरण बहुत ज़्यादा अच्छा रहेगा और घर के सभी लोग एक दूसरे का सम्मान करेंगे और घर का वातावरण बहुत ज़्यादा मधुर और मजबूत होगा। यानी कुल मिलाकर देखा जाए तो इस घटना के बाद आपके जीवन में जो बदलाव होगा वो आपके लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद और असरदार होगा और कहीं कोई समस्या बिल्कुल भी नहीं होगी।
मित्रों, अगर आपके मन में कोई प्रश्न हो, कोई सवाल हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, आपकी सहायता अवश्य की जाएगी। वैसे मुझे उम्मीद है अब तक आपने वीडियो को लाइक कर दिया होगा, ASTRO MANDIR को सब्सक्राइब कर दिया होगा और वीडियो को आपको हर जगह शेयर कर देना है। तो मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। श्री राधे।